हेलो दोस्तों आप सकता स्वागताज के मारे इक और नई वीडियो में आज इस वीडियो में बात करने बाले हैं दोस्तों होंडाई डियो एसमार्ट स्कूटी को अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको उसकी नए कैस प्रैस क्या देखने को मिलेगी अगर आपका वजट कम है और आपको कराने स्कूटी को फाइनस पे ताशी कम से कम डाउन पेमिट क्या कर सकते हैं लोन अमाउट क्या होगी और महीने की और कि प्रैस क्या निकल गाएगे सब्सक्राइब आपको वीडियो में बने रहें वीडियो को लाइक करें चैनल को सस्क्राइब करें तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं स्कूटी के कैस प्रैस के बारे में लोकेशन हमने अपर लिए हैं नियोद दे लेगी एक्सो रूम प्राइस आपको 8430 रुपे आर्टियों अमाउंट पे करना होगा 9533 रुपे इन सोरस अमाउंट के लगेंगे 61100 रुपे सबी टैक्सों को जोड़ने के बाद हमने इसकी ओन रोड प्राइस को निकाला है ओन रोड प्राइस 26,085 रुपे से 99,800 रुपे की बीच में देखने को मिल जाती है दोस्तों तो दोस्तों ये तो बाद इसको डेके कैस प्राइस के बारे में जानकारी अब बात करते हैं दोस्तों उसके फाइनस के प्लान के ऊपर अगर आपका वजट कम है और आप करते हैं डाउन पेमेंट 25 273 रुपे की उसकी लोन अमाउट आपको 70,212 रुपे देखने को मिल जाती है दोस्तों अगर आप कराते कंपनियां बैक से फाइनस और रहता है रेट ओफ इंटरेस्ट 12% और लेते हैं टाइम अगले दो साल इसकी लोन अमाउट को कम्प्लेट करने के लिए उसकी महीने की EMI आपको 3620 रुपे परमन निकल गए आती है दोस्तों तो दोस्ते तो बाद बारे पहले प्लान के बारे में जानकारी अब बात करते हैं दोस्तों हमारे दूसरा प्लान जो हमने लिए धाई साल के लिए अगर आप कराते का डिको फाइनस पे तो आपको इसकी परमन्त की EMI 2650 रुपे परमन निकल गए आती है दोस्तों अब बात करते हैं हमारे तीसरे प्लान के बारे में जो हमने लिए तीन साल के लिए अगर आप कराते स्कूटी को फाइनस पे तो आपको इसकी परमन्त की EMI 2650 रुपे परमन निकल गए आती है दोस्तों तो दोस्तों आज किस व हमें नीचे विडियो में कमेंट कर सकते हैं हम आपके कमेंट गर रिपलाई करने पूरी कोशिस करेंगे तो आपको यह वीडियो कैसे लगी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें JOE को सुक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यावाद फ्रेंड्स